Welcome to Jasscookit.
Hey friends तो हमारी एयर फ्रायर स्पेशल सीरीज़ चल रही है और उसमें आज हम बना रहे हैं आलू और कॉर्न Lollipops. सो ये Lollipops मीठे नहीं हैं, ये स्नैक है और बहुत ही टेम्पटिंग, बहुत tasty है। देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे बॉयल्ड आलू, उसे मैश कर लेंगे। अपने हाथों से ही मैश कर लेना है। अब इसमें ऐड करेंगे हम कॉर्न्स। कॉर्न्स को हमने पहले बॉईल करा है, फिर उसे ग्राइंड करा है और तब हम इसमें से ऐड करेंगे ताकि अच्छे से कंबाइन हो जाए ये दोनों चीज़ें। साथ ही में हम यहाँ पर डाल देंगे मैदा। तो यहाँ पे हमने एक करछी मैदा का इस्तेमाल करा है और एक ही जो करछी है यानी स्पैचुला है वो कॉर्नफ्लावर की डालेंगे। साथ ही में यहाँ पर हम मसाले डालेंगे यानी कि नमक, लाल मिर्च, गरम मसाला, सबकी हम एक छोटी चम्मच डाल रहे हैं यहाँ पर। साथ ही में डालेंगे हल्दी, चाट मसाला और काली मिर्च। अब इसमें हम डाल देंगे रेड चिली फ्लेक्स, जो लगभग हमने एक छोटा चम्मच ही डाली है। साथ ही में डालेंगे ओरिगेनो, वो भी एक छोटा चम्मच। और अब इसे अच्छे से मिला लेंगे और कंबाइन कर लेंगे। तो इस तरीके से ये जो बैटर है वो हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। बिल्कुल अच्छे से इसे कंबाइन कर लेना है। अब लेंगे हम एक ग्लास और इस ग्लास में यहाँ पर हम डालेंगे एक करछी मैदा, साथ ही में एक करछी कॉर्नफ्लोर लेंगे, उसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, रेड चिली फ्लेक्स और इसमें अब हम पानी मिलाकर इसकी एक स्लरी सी तैयार कर लेंगे, क्योंकि हमारा जो हमने लॉलीपॉप का बेस बनाया है, जो बैटर बनाया है, उस बैटर को हमने अच्छे से लॉलीपॉप की शेप देनी है। अब ये यहाँ पर हम शेप दे रहे हैं जो आइसक्रीम होती है उसकी शेप दे रहे हैं। आप चाहें तो मोल्ड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, कोई अलग शेप भी दे सकते हैं, लंबा लॉलीपॉप भी बना सकते हैं, गोल भी बना सकते हैं। तो अपने तरीके से उसको शेप करना है बैटर को और एक आइसक्रीम स्टिक जो है वो उसके सेंटर में लगा देनी है।
अब इसको जो है हमने इसी तरीके से सारे बना लेने हैं। अब इसे डिप करेंगे हम उस स्लरी में जो हमने कॉर्नफ्लोर और मैदा से बनाई थी। ऊपर से इसको कोट करेंगे अच्छे से ब्रेड क्रम्स से। तो सभी ब्रेड क्रम्स जो है वो पूरे तरीके से मतलब इसके ऊपर लग जाना चाहिए, पूरा अच्छे से कोट हो जाना चाहिए। तो ये बहुत ज़्यादा crispy बनेगा और बिल्कुल बाज़ार जैसा जो है टेस्ट आने वाला है। सो, इसी तरीके से सारे जो lollipops हैं आलू कॉर्न के वो हम बनाकर तैयार कर लेंगे। कुछ इस तरीके से लगेंगे ये सारे। तो जैसे कि मैंने कहा आप उसको किसी भी शेप में बना सकते हैं, जो शेप आपको पसंद हो वो बना सकते हैं। और अब हम करेंगे इसे एयर फ्राई। तो यहाँ पर हम इसे सेट कर देंगे एयर फ्रायर में। और आप देखेंगे हमने इसमें बिल्कुल oil का इस्तेमाल जो है अभी तक नहीं करा है। सो बहुत ही अच्छी रेसिपी बनने वाली है, Healthy होएगी क्योंकि हम इसे डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं, हम इसे एयर फ्राई कर रहे हैं। तो अब हम इसे एयर फ्रायर में डालेंगे। 200 डिग्री सेल्सियस पे हम उसे सेट कर देंगे और 15 मिनट के लिए इसको बस चलाना है। 15 मिनट में एकदम crispy Aalu Corn Lollipops जो है वो बनकर रेडी हो जाएंगे। इसे आप ग्रीन चटनी के साथ, टोमेटो केचप के साथ सर्व करिए। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को subscribe कर दीजिएगा। I will see you next time with more recipes. Subscribe, Jasscookit.